हेलो नमस्कार दोस्तों, vaishnav classes के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। BSTC 2023 को लेके एक प्रश्नों की सीरीज आपके सामने मैं लेके आया हूँ। इन सभी प्रश्नों का आपको जवाब देना है और लास्ट के अंदर आपका क्या स्कोर बन रहा है वो बताना है। ये सेशन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा। तो चलिए बिना देर करते हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। पहला प्रश्न आज का हमारा, पृथ्वीराज रासो के रचयिता कौन है? पृथ्वीराज रासो के रचयिता कौन है? ऑप्शन है आपके सामने चंद बरदाई, महाकवि माघ, मुहणोत नैणसी या फिर नयन चंद्र सूरी। तो पृथ्वीराज रासो के रचयिता कौन हो जाएंगे? ये हो जाएंगे आपके चंद बरदाई। ऑप्शन ए आपका सही है। और ये चंद बरदाई पृथ्वीराज तृतीय के कवि, राजकवि थे। क्या थे? पृथ्वीराज क्या थे? पृथ्वीराज तृतीय के राजकवि और उनके मित्र थे। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, मालदेव और शेरशाह सूरी के मध्य किस स्थान पर युद्ध हुआ था? मालदेव और शेरशाह सूरी के मध्य किस स्थान पर युद्ध हुआ था? ऑप्शन है आपके सामने सुमेल, लोहावट, खानवा या फिर ओसियां। तो मालदेव और शेरशाह सूरी के मध्य सुमेल नामक स्थान पर युद्ध हुआ था, जिसको हम क्या कहते हैं? जिसको हम कहते हैं गिरी सुमेल का युद्ध। क्या कहते हैं हम? गिरी सुमेल का युद्ध भी कहते हैं। और इस युद्ध के अंदर जेता और कुंपा इन दोनों ने अपने अदम्य साहस का परिचय दिया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन का विप्लव सर्वप्रथम कहाँ पे हुआ था? राजस्थान के अंदर जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, सर्वप्रथम वो क्रांति कहाँ पे हुई थी ये आपको बताना है। ऑप्शन है आपके सामने कोटा, आउवा, एरिनपुरा या फिर नसीराबाद। तो राजस्थान के अंदर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम नसीराबाद के अंदर हुई थी। कहाँ पे हुई थी? नसीराबाद के अंदर। अगर आपसे ये पूछ ले कि क्रांति का सबसे जो विकराल स्वरूप है, यानी कि सबसे ज्यादा क्रांति कहाँ पे रही थी, तो वो थी आपके कोटा के अंदर। कोटा के अंदर ज्यादा समय तक क्रांति सक्रिय रही थी। आगे हम बात करते हैं आपके अगले प्रश्न की। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, राजस्थान के किस राज्य के शासक को महारावल कहा जाता था? राजस्थान के कौन सा राज्य है, कौन सी रियासत थी जिसके शासक को महारावल कहा जाता था? ऑप्शन है आपके सामने मारवाड़, मेवाड़, आमेर या फिर डूंगरपुर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा राजस्थान का शासक कौन से थे जिनको महारावल कहा जाता था? इसका उत्तर है आपके डूंगरपुर। डूंगरपुर के शासकों को महारावल कहा जाता था। मारवाड़ के जो शासक थे उनको महाराजा कहा जाता था। मेवाड़ के शासक को महाराणा कहा जाता था। आमेर के शासक को, दो तीन शासकों को तो सवाई की उपाधि भी प्राप्त थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की आपके सामने बात करता हूँ।
अगला प्रश्न है आपके सामने, निम्न में से कौन सा जिला अजमेर संभाग में नहीं है? आपको जिला बताना है कौन सा जिला अजमेर संभाग के अंदर शामिल नहीं है। ऑप्शन है आपके सामने टोंक, भीलवाड़ा, राजसमंद या फिर नागौर। तो कौन सा जिला है जो अजमेर संभाग का भाग नहीं है? इसका सही उत्तर हो जाएगा राजसमंद। राजसमंद जो है वो अजमेर जिले का भाग नहीं है। बाकी आपके टोंक, भीलवाड़ा और नागौर ये तीनों ही अजमेर संभाग के भाग हो जाएंगे। अब बात करता हूँ आपके अगले प्रश्न की। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, निम्न में से कौन सी खारे पानी की झील नहीं है? आपको झील बतानी है इनमें से कौन सी झील जो खारे पानी की झील नहीं है। ऑप्शन है सांबर झील, पंचपदरा झील, कायलाना झील या फिर लुणकरणसर झील। तो खारे पानी की झील कौन सी नहीं है? सांबर भी आपके खारे पानी की झील है, पंचपदरा भी खारे पानी की झील है और लुणकरणसर झील भी खारे पानी की झील है। तो कायलाना झील जो है वो खारे पानी की झील नहीं है। इसका सही उत्तर हो जाएगा कायलाना झील। और ये कायलाना झील है कहाँ पे? ये स्थित है आपके जोधपुर के अंदर। कहाँ पे स्थित है? ये झील आपके जोधपुर जिले के अंदर स्थित है। चलिए बात करते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। अगला प्रश्न जो आपका है यह है, स्वतंत्रता से पूर्व राजस्थान में कितनी रियासतें थी? यानी कि राजस्थान भारत का जो स्वतंत्रता हुआ था उससे पूर्व राजस्थान में कितनी रियासतें थी? तो स्वतंत्रता से पूर्व राजस्थान में 19 रियासतें थी। कितनी रियासतें थी? 19 रियासतें। इसके बाद आपको याद रखना तीन ठिकाने और एक आपके चीफ कमिश्नर क्षेत्र अजमेर और मेरवाड़ा, अजमेर और मेरवाड़ा ये आपके चीफ कमिश्नर क्षेत्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, राजस्थान का राज्य खेल क्या है? राजस्थान का राज्य खेल आपको बताना है, राजस्थान का राज्य खेल कौन सा है? ऑप्शन है आपके सामने बास्केटबॉल, वॉलीबॉल, बैडमिंटन या फिर फुटबॉल। तो राजस्थान का राज्य खेल कौन सा है? बास्केटबॉल। क्या है? बास्केटबॉल राजस्थान का राज्य खेल है। अब बास्केटबॉल को राजस्थान के राज्य खेल कब बनाया गया था यह आपको याद रखना है। 1948 के अंदर बास्केटबॉल को राजस्थान का राज्य खेल घोषित किया गया था। चलिए बात करते हैं आपके नेक्स्ट प्रश्न की। अगला प्रश्न है आपके सामने, मेसा का पठार कहाँ पर स्थित है? जो मेसा का पठार है वो कहाँ पर स्थित है? मेसा का पठार उदयपुर जिले के अंदर स्थित है। कहाँ पर स्थित है? उदयपुर जिले के अंदर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की आपके सामने बात करता हूँ। अगला प्रश्न है आपके सामने, सिरोही राज्य प्रजामंडल का संस्थापक कौन था? सिरोही राज्य प्रजामंडल का संस्थापक कौन था? ऑप्शन है आपके सामने कन्हैयालाल मित्तल, भूपेंद्र नाथ त्रिवेदी, मीठा लाल व्यास और गोकुल भाई भट्ट। तो सिरोही प्रजामंडल का संस्थापक कौन था? ऑप्शन डी है उसका उत्तर, गोकुल भाई भट्ट। गोकुल भाई भट्ट सिरोही प्रजामंडल के संस्थापक थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, ग्राम पंचायत का सचिव होता है। जो ग्राम पंचायत का सचिव है वो कौन होता है? ऑप्शन है आपके सामने पटवारी, सरपंच, उप सरपंच या फिर ग्राम विकास अधिकारी। तो ग्राम पंचायत का सचिव कौन होता है? ये होता है आपके ग्राम विकास अधिकारी, जिसे पूर्व में ग्राम सेवक भी कहा जाता था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, भारतीय संसद में राजस्थान से कितने सदस्य चुने जाते हैं? भारत की संसद के अंदर राजस्थान से कितने सदस्य चुने जाते हैं? ऑप्शन है आपके सामने बीस, पच्चीस, दस या फिर पैंतीस। तो इसका सही क्या उत्तर होगा? भारत की संसद में राजस्थान से पैंतीस सदस्य चुने जाते हैं। अब ये पैंतीस सदस्य है कौन कौन से? पच्चीस सदस्य तो लोकसभा से होते हैं, पच्चीस सदस्य लोकसभा से प्लस दस सदस्य राज्यसभा से, तो कुल मिला के पैंतीस सदस्य जो हैं वो भारत की संसद में राजस्थान से चुने जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो राजस्थान का सबसे छोटा जिला कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन है आपके सामने भरतपुर, करौली, सवाई माधोपुर या फिर धौलपुर। तो राजस्थान का सबसे छोटा जिला क्षेत्रफल की दृष्टि से ये हो जाएगा धौलपुर। कौन सा हो जाएगा? धौलपुर। अगर आपको दूसरा जिला पूछ ले कि दूसरा सबसे छोटा जिला कौन सा है तो आपको बताना है दौसा। दौसा दूसरा सबसे छोटा जिला है राजस्थान का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, डूंगरपुर में प्रजामंडल की स्थापना किसकी अध्यक्षता में हुई थी? यानी डूंगरपुर प्रजामंडल जो है इसकी स्थापना किसकी अध्यक्षता में की गई थी? ऑप्शन है गौरीशंकर उपाध्याय, भोगीलाल पांड्या, माणिक्यलाल वर्मा या फिर हरिदेव जोशी। तो डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना भोगीलाल पांड्या की अध्यक्षता में हुई थी। किसकी अध्यक्षता में हुई थी? भोगीलाल पांड्या की अध्यक्षता में डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, राजस्थान से लोकसभा सदस्य के रूप में चुनी गई प्रथम महिला कौन थी? राजस्थान से प्रथम महिला कौन है जो लोकसभा सदस्य के रूप में चुनी गई थी? ऑप्शन है आपके सामने शारदा भार्गव, यशोदा देवी, गायत्री देवी या फिर गिरिजा व्यास। तो कौन थी राजस्थान से लोकसभा की प्रथम सदस्य? ये थी आपके महारानी गायत्री देवी। कौन थी? महारानी गायत्री देवी। और ये किस पार्टी से थी? ये थी आपके स्वतंत्र पार्टी से। किस पार्टी से थी? स्वतंत्र पार्टी से चुनाव जीती थी लोकसभा सदस्य का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, प्रसिद्ध रचना लील टांस के लेखक कौन थे? प्रसिद्ध रचना लील टांस के लेखक कौन थे? ऑप्शन है आपके सामने विजयदान देथा, सूर्यमल मिश्रण, सीताराम लालस या फिर कन्हैयालाल सेठिया। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा आपके कन्हैयालाल सेठिया। कन्हैयालाल सेठिया जो है वो लील टांस रचना है कन्हैयालाल सेठिया की, लील टांस, धरती दोरारी, पीथल पाथल इस प्रकार की। और विजयदान देथा, इन पे एक जो इनकी एक दुविधा नामक पुस्तक थी उसके ऊपर पहली फिल्म बनी थी। और सीताराम लालस इन्हें राजस्थानी शब्दकोश के लिए जाना जाता है। किसके लिए? राजस्थानी शब्दकोश के लिए। अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, निम्न में से कौन सा राजस्थान का जल दुर्ग है? इनमें से जो बताना है आपको राजस्थान का जल दुर्ग कौन सा है? अचलगढ़, मेहरानगढ़, गागरोन या फिर चित्तौड़गढ़। तो राजस्थान के अंदर जल दुर्ग कौन सा है निम्न में से आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा गागरोन दुर्ग। जो गागरोन है वो राजस्थान का जल दुर्ग है। और जो आपके अचलगढ़ है ये आपके गिरिदुर्ग की श्रेणी में आता है। मेहरानगढ़ दुर्ग भी गिरिदुर्ग की श्रेणी में आता है और चित्तौड़गढ़ भी गिरिदुर्ग की श्रेणी के अंदर आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, राजस्थान का कौन सा शहर सफेद शहर के रूप में जाना जाता है? राजस्थान का ऐसा कौन सा शहर है जिसे व्हाइट सिटी या सफेद शहर के रूप में जाना जाता है? ऑप्शन है आपके सामने ब्यावर, मकराना, राजसमंद या फिर उदयपुर। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? राजस्थान का जो शहर है जिसे सफेद शहर कहते हैं, इसका सही उत्तर होगा आपके उदयपुर। उदयपुर जिले को सफेद शहर के रूप में भी जाना जाता है। अब कई अभ्यर्थी क्या करेंगे, इसके अंदर मकराना ऑप्शन टिक कर देंगे तो मकराना इसके अंदर गलत हो जाएगा। उदयपुर जो है उसे सफेद शहर कहते हैं और झीलों की नगरी और जो आपके इसके अंदर कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की आप बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, footwear design and development institute कहाँ पर स्थित है? आपको इसका उत्तर बताना है। Footwear design and development institute कहाँ पे स्थित है? ऑप्शन है आपके सामने जोधपुर, भीनमाल, जयपुर या फिर बाड़मेर। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? Footwear design and development institute ये स्थित है आपके जयपुर जिले के अंदर। कहाँ स्थित है? जयपुर, देश जो आपके राजस्थान की राजधानी है जयपुर के अंदर स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, भक्ति संत रज्जब संबंधित थे। जो भक्ति संत रज्जब हैं, रज्जब किस संप्रदाय से संबंधित है, किस पंथ से संबंधित है, यह आपको बताना है। सबसे पहले ऑप्शन है आपके सामने रामसनेही पंथ, विष्णोई पंथ, जसनाथी पंथ या फिर दादू पंथ। तो भक्ति संत रज्जब का संबंध किस संप्रदाय से आता है? तो इसका क्या होगा उत्तर? भक्ति संत जो रज्जब हैं उनका संबंध दादू संप्रदाय से आता है और ये संत दादू के शिष्य थे। किसके शिष्य थे? दादू के शिष्य कौन थे? रज्जब जो है वो दादू के शिष्य थे। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, राजस्थान का कौन सा शहर सौ दीपों का शहर के रूप में जाना जाता है? किस शहर का उपनाम है सौ दीपों का शहर? ऑप्शन है आपके सामने डूंगरपुर, बांसवाड़ा, उदयपुर और अजमेर। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? सौ दीपों का शहर कहा जाता है बांसवाड़ा को। किसे कहा जाता है? बांसवाड़ा को कहा जाता है सौ दीपों का शहर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की आपके बात करते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, मरु विकास कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी? मरु विकास कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी यह आपको बताना है।
ऑप्शन है आपके सामने उन्नीस सौ चौहत्तर पिचहत्तर, उन्नीस सौ सतहत्तर या अठहत्तर, उन्नीस सौ पंचानवे छिन्नो, उन्नीस सौ चौसठ या पैंसठ। तो मरु विकास कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी? मरु विकास कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर के अंदर। कब हुई थी? उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर के अंदर मरु विकास कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी, ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, राजस्थान में प्रसिद्ध रानी सती का वास्तविक नाम क्या था? राजस्थान के अंदर झुंझुनू जिले की प्रसिद्ध रानी सती का वास्तविक नाम आपको बताना है। कमला देवी, लक्ष्मी देवी, नारायणी देवी या फिर गिन्नी देवी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा नारायणी देवी। नारायणी देवी जो है वो रानी सती का वास्तविक नाम है और इनका जो मंदिर है वो झुंझुनू जिले के अंदर स्थित है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, राजस्थानी वेशभूषा में वर वधु गठबंधन का वस्त्र क्या कहलाता है? राजस्थानी वेशभूषा के अंदर वर और वधु का जो गठबंधन है वो वस्त्र क्या कहलाता है, ये आपको बताना है। ऑप्शन है आपके सामने दौड़, ताखी, थटी या पटनी। तो राजस्थानी भाषा में अंदर वर वधु का जो वेशभूषा है उसके वस्त्र को कहा जाता है थटी। क्या कहा जाता है? थटी कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, किस अभिलेख को, और अंतिम क्वेश्चन है इस क्लास का, किस अभिलेख को कर्नल टोड द्वारा इंग्लैंड ले जाते समय समुद्र में फेंक दिया गया था? राजस्थान के अंदर से कौन सा अभिलेख था जो कर्नल जेम्स टोड के द्वारा इंग्लैंड ले जाते समय समुद्र के अंदर फेंक दिया गया था? उस समय क्या हुआ था, समुद्र के जो इनके शिलालेख के अंदर बाढ़ बहुत ज़्यादा हो गया था, इसलिए उन्होंने शिलालेख को समुद्र के अंदर फेंक दिया था। वह कौन सा शिलालेख था? ऑप्शन है आपके सामने अपराजित का शिलालेख, कर्णसभा का लेख, मानमोरी का लेख या फिर मंडोर का लेख। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मानमोरी के लेख को कर्नल जेम्स टोड के द्वारा इंग्लैंड ले जाते समय समुद्र के अंदर फेंक दिया था, फेंक दिया गया था। कौन सा लेख है? मानमोरी का लेख, ये आपको याद रखना है। तो आज की क्लास आपको कैसी लगी ये आप हमें ज़रूर बताइएगा, और नेक्स्ट क्लास आपकी होगी कल, तो तैयार रहेगा कल सुबह।